छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री को लेकर सस्पेंस अब भी बरकरार है। छत्तीसगढ़ का नया मुख्यमंत्री कौन होगा, इसका ऐलान थोड़ी देर में होने की संभावना है। इसे लेकर दिल्ली में राहुल गांधी के घर पर छत्तीसगढ़ के सभी बड़े नेताओं की बैठक हुई। बैठक के बाद कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने छत्तीसगढ़ के चारों दावेदारों की फोटो ट्वीट की।
रायपुर में कांग्रेस लेजिस्लेचर पार्टी की बैठक बुलाई है, जिसमें सभी विधायक होंगे और उसी में नाम की घोषणा की जाएगी।
देर नहीं है, अभी कल तो शाम को बैठक हुई है, उसके बाद जो भी उन्होंने विचार विमर्श किया होगा और उसके बाद अभी उनको बुलाया गया है और आज फैसला हो जाएगा। तीन लोग अभी साथ में ही आए हमारे आगे आगे, जिसमें चरणदास महंत जी और bhupesh baghel जी और tamradhwaj sahu जी और ts Singh deo जी अभी आ रहे हैं या आ चुके होंगे, उनकी जानकारी मुझे नहीं है अभी।
तो छत्तीसगढ़ में CM पर सस्पेंस अब भी बरकरार है। ये पहले कहा जा रहा था कि शाम 5 बजे ऐलान कर दिया जाएगा CM के नाम का, लेकिन जिस तरह से देरी हो रही है उस तरह से क्या कुछ निकलकर अभी सामने आ रहा है, जानने के लिए हम सीधे बात करते हैं। नीरज कुमार हमारे साथ जुड़ चुके हैं। नीरज, और कितना इंतजार करना होगा? क्या लग रहा है कि वाकई शाम 5 बजे तक ऐलान कर दिया जाएगा?
देखिए, बिल्कुल नहीं, शाम 5 बजे तक इस बात की उम्मीद है कि कोई औपचारिक ऐलान हो कि छत्तीसगढ़ का CM कौन होगा। लेकिन अब से थोड़ी देर पहले यानी 2 से 3 मिनट पहले राहुल गांधी ने ट्वीट किया है कि अपने चारों दावेदारों के साथ, जिसमें tamradhwaj sahu, ts Singh deo, bhupesh baghel और चौथे जो है उनके साथ ट्वीट करके ये संदेश देने की कोशिश की है कि आप कितने भी तेज हो, ब्रिलियंट हो, लेकिन अगर आप टीम के साथ नहीं रहेंगे तो मैच हार जाएंगे, अगर अकेले गेम खेलेंगे तो। संदेश कहीं ना कहीं अपनी पार्टी के नेताओं को भी है और बीजेपी को भी है। रमन सिंह पे भी कहीं ना कहीं यह संदेश है कि अगर आप टीम में रहकर खेलेंगे तभी जीतेंगे। और 2019 की लड़ाई दिख रही है राहुल गांधी को, और चारों नेताओं के साथ एक ट्वीट किया है अब से थोड़ी देर पहले कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने। देखिए, जहां तक CM पद की बात है तो जो खबरें अभी निकल के आ रही हैं कि tamradhwaj sahu ही रेस में आगे चल रहे हैं और थोड़ी देर पहले tamradhwaj sahu आगे भी निकल गए हैं इस बैठक से, लेकिन बाकी जो नेता है वो यहाँ मौजूद हैं और यहाँ से कोई निकलेगा, कोई बयान देता है तब ये तय होगा कि कौन CM होगा अगला, औपचारिक तौर पे कब ऐलान होगा, विधायक दल की बैठक जो के बाद क्या कुछ होता है, औपचारिक तौर पे कौन CM यहाँ का होगा, ये इस बैठक के बाद पता चलेगा। tamradhwaj sahu जो है वो थोड़ी देर पहले यहाँ से निकले हैं।
नहीं नीरज, राहुल गांधी तो ट्वीट कर रहे हैं। इससे पहले हमने मध्य प्रदेश और राजस्थान में भी देखा था कि दोनों के साथ हंसता हुआ फोटो ट्वीट किया था, लेकिन एक ट्वीट बघेल साहब ने भी कल किया था दिल्ली जाने से पहले, और उन्होंने ये कहा था कि मैं जिस तरह से हंसता हुआ जा रहा हूं, उम्मीद है कि दिल्ली से भी इस तरह से हंसता हुआ ही वापस आऊंगा।
देखिए, बिल्कुल राहुल गांधी के दाहिने तरफ tamradhwaj sahu हैं और बाएं तरफ खड़े हैं bhupesh baghel. तो ये एक फॉर्मूला हो सकता है कि tamradhwaj sahu मुख्यमंत्री हों और उप मुख्यमंत्री के तौर पे bhupesh baghel को रखा जाए और बाकी दोनों जो नेता हैं उनको उप मुख्यमंत्री, माफ कीजिएगा, मंत्री पद दिया जाए। तो थोड़ी हलचल बढ़ी है राहुल गांधी के घर के बाहर। अपने कैमरा पर्सन केडी से अनुरोध करेंगे कि वो हलचल को दिखाएं। यहाँ राहुल गांधी के घर थोड़ी हलचल बढ़ी है, उस हलचल को दिखाना चाहेंगे। अब से थोड़ी देर पहले tamradhwaj sahu यहाँ से निकले, बैठक जब खत्म हुई थी, और आप देख सकती हैं छत्तीसगढ़ के जो नेता हैं वो यहाँ से निकल रहे हैं। लगता है कि बैठक खत्म हो गई है। बैठक में क्या कुछ निकला ये देखना होगा। tamradhwaj sahu थोड़ी देर पहले निकल चुके हैं और पिछले घंटे भर से ये बैठक चल रही थी। जो दावेदार हैं मुख्यमंत्री पद के छत्तीसगढ़ के, उनकी बैठक चल रही थी और आधे घंटे पहले tamradhwaj sahu यहाँ से निकले हैं। और देखना होगा कि इस बैठक के बाद क्या कुछ निकल के सामने आता है, क्योंकि आप देख सकती हैं जो पीएल पुनिया मौजूद थे, जो छत्तीसगढ़ के प्रभारी हैं, मल्लिकार्जुन खड़गे जो कि ऑब्जर्वर हैं, इसके अलावा बाकी जो दावेदार हैं वो मौजूद थे। क्या कुछ कहते हैं कि नहीं बैठक को लेकर, ये देखना होगा। बातचीत करने की कोशिश करते हैं। सर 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 खड़गे
सर, अब माना जाए कि तय हो गया सीएम का नाम?
पीएल पुनिया बात करेंगे जो कि प्रभारी हैं, पीएल पुनिया वो बात करेंगे कि अगला सीएम कौन होगा। मल्लिकार्जुन खड़गे जो कि पर्यवेक्षक हैं, उन्होंने जानकारी दी कि पीएल पुनिया बताएंगे कि छत्तीसगढ़ का सीएम किसे चयनित किया गया है। आज की बैठक में राहुल गांधी के साथ सुबह में बैठक हुई, पीएल पुनिया और पर्यवेक्षक मल्लिकार्जुन खड़गे के सुबह 2 घंटे तक बैठक चली थी। उसके बाद जो अभी घंटे भर से सीएम पद के दावेदारों के साथ बैठक चल रही है, बातचीत करने की कोशिश करते हैं। पीएल पुनिया क्या कुछ कहते हैं?
और उसी में उसकी घोषणा कर दी जाएगी।
सर, क्या छत्तीसगढ़ का मसला राजस्थान की राह जा रहा है?
और दूसरा हम बता दें कि 17 तारीख को 4:30 बजे स्वेरिंग इन है,
अरे नहीं सर, सीएम तय नहीं हुआ, किसकी स्वेरिंग इन है?
जिसका नाम कल बताया जाएगा 12 बजे।
अरे सर,
कौन बना, किसका चयन हुआ है? पुनिया सर, किसका चयन हुआ है?
सर मसला क्या फंस गया?
कल 12 बजे,
सर मसला क्या फंस गया?
कल 12 बजे, कल 12 बजे।
सर दिक्कत कहाँ आ रही है?
कहीं कोई दिक्कत नहीं, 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 अरे
सर बड़े गुस्से में निकले वो।
सर क्या चारों नाराज हो गए क्या?
ऐसा नहीं, ऐसा नहीं है।
सर क्या डिप्टी सीएम भी होंगे छत्तीसगढ़ में?
सर 4:30 बजे सीएलपी की मीटिंग होनी थी,
अभी अभी कल बताएंगे, कल 12 बजे मीटिंग
तो सर लेट क्यों हो गया? सर लेट क्यों हो रहा है?
कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा थोड़ा हिंट दीजिए कौन होगा।
अब शपथ 17 को होनी है तो पहले जल्दीबाजी क्या है?
अच्छा थोड़ा हिंट तो दीजिए कौन होगा।
पीएल पुनिया का कहना है कि 17 तारीख को नए मुख्यमंत्री शपथ लेंगे छत्तीसगढ़ के।
और साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि कल नाम का ऐलान होगा, मतलब आज तो कुछ नहीं होने वाला, मतलब आज भी डिसाइड नहीं हो पाया है।
लेकिन अभी जो है कल ये तय होगा कि कल बताया जाएगा कि छत्तीसगढ़ का अगला मुख्यमंत्री कौन होगा। बैठक देखिए, आधिकारिक तौर पे आज इस बात का ऐलान नहीं होगा कि अगला सीएम छत्तीसगढ़ का कौन होगा, लेकिन बातचीत की कोशिश फिर से करते हैं। पुनिया जी क्या कुछ हुआ?
हाँ, वो पौने घंटे पहले अकेले निकले हैं।
नाराजगी का
सर गवर्नर से कब का समय लिया मिलने का?
सर कब का समय ले रहे गवर्नर से?
गवर्नर से समय ले लिया, 17 तारीख को 4:30 बजे शपथ।
17 तारीख 4:30 बजे शपथ लेंगे। मगर सर सीएम कौन है?
साइंस कॉलेज के ग्राउंड में।
सीएम कौन है सर? राजा कौन है छत्तीसगढ़ का?
वो कल 12 बजे रायपुर में बताया।
अब तो कोई बैठक नहीं होगी सर।
सर आज क्यों?
आज कोई बैठक सर?
12 बजे विधायकों के
पुनिया जी, अब कोई बैठक तो नहीं होगी दोबारा? अब कोई बैठक तो नहीं होगी?
सर कल 12 बजे बैठक, कल 12 बजे बैठक होगी।
क्या बैठक होनी है? बैठक सर क्या होनी है
कल 12 बजे बैठक है जिसमें चीफ मिनिस्टर के नाम की घोषणा की जाएगी, विधायकों द्वारा उसकी सहमति दी जाएगी और 17 तारीख को 4:30 बजे महामहिम राज्यपाल जी ने समय दिया है शपथ ग्रहण समारोह की। वहाँ साइंस कॉलेज ग्राउंड में वो तैयारी हो चुकी है, वहाँ पर शपथ ग्रहण।
बैठक रायपुर में कल होगी विधायक।
सर अभी की बैठक में क्या बातचीत हुई सर?
रायपुर में बैठक हुई, रायपुर में बैठक हुई।
सर अभी तक के बैठक में क्या कुछ बातचीत हुई? सर अभी तक के बैठक में क्या कुछ बातचीत हुई?
सर फैसला अभी तक क्यों नहीं हो पाया, वजह क्या रही?
कोई वजह नहीं, क्योंकि 17 तारीख को अभी बहुत समय है, बहुत पहले से नहीं कार्रवाई।
क्या साहू जी छत्तीसगढ़ शपथ
शपथ ग्रहण समारोह की वहाँ साइंस कॉलेज ग्राउंड में वो तैयारी हो चुकी है, वहाँ पर शपथ ग्रहण समारोह होगा।
बैठक रायपुर में कल होगी विधायक।
सर अभी की बैठक में क्या बातचीत हुई सर?
रायपुर में बैठक हुई, रायपुर में बैठक हुई।
सर अभी तक के बैठक में क्या कुछ बातचीत हुई? सर अभी तक के बैठक में क्या कुछ बातचीत हुई?
अभी तक क्यों नहीं हो पाया, वजह क्या रही?
कोई वजह नहीं, क्योंकि 17 तारीख को अभी बहुत समय है, बहुत पहले से नहीं कार्रवाई।
क्या साहू जी छत्तीसगढ़ शपथ ग्रहण की तैयारी के लिए गए हुए हैं?
साहू जी पहले ही निकल गए थे।
साहू जी छत्तीसगढ़ गए हुए हैं,
नहीं, उनको फ्लाइट पकड़नी थी, बुकिंग थी, इसलिए वो गए हैं।
उनके नाम पर सहमति बनी कुछ सर? साहू जी के नाम पर
अभी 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 ऐसा कुछ, अभी ऐसे कुछ, अरे यार हो गया, चलो
डिप्टी सीएम भी होगा छत्तीसगढ़ में, डिप्टी सीएम भी होगा।
सभी राज्यों में अनुभव को प्राथमिकता दिया गया है, तो साहू जी भी अनुभवशील है वहां, तो उनको प्राथमिकता दी जाएगी।
धन्यवाद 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 धन्यवाद। सब
कांग्रेस प्रभारी पीएल पुनिया इस वक्त हमारे साथ। सर क्या हुआ बैठक में, अब तक चेहरा तय क्यों नहीं हुआ छत्तीसगढ़ का?
कल 12 बजे बैठक विधायकों को बुलाई है, उसी में तो तय किया जाएगा।
कल 12 बजे।
कल 12 बजे रायपुर में
हाँ, और सीएम, नए सीएम शपथ कब लेंगे?
नए चीफ मिनिस्टर शपथ 17 तारीख को 4:30 बजे रायपुर में साइंस कॉलेज ग्राउंड में शपथ ग्रहण समारोह होगा। महामहिम राज्य महामहिम राज्यपाल जी ने उस पर सबकी सहमति दी है।
tamradhwaj sahu आगे चल रहे हैं कि कौन बनेगा सीएम, कौन है तय?
वो कल 12 बजे तय होगा।
तो कल 12 बजे तय होगा कि छत्तीसगढ़ का सीएम कौन होगा। रायपुर में विधायकों के साथ बैठक होगी, उस बैठक में तय किया जाएगा कि छत्तीसगढ़ में किसको कमान सौंपी जाएगी राज्य करने की, सत्ता करने की, राज करने की। और सबसे खास बात यह है कि परसों 4:30 बजे रायपुर में ही शपथ ग्रहण समारोह का कार्यक्रम है, राज्यपाल ने वक्त दिया है। लेकिन जो खबरें मिली हैं, tamradhwaj sahu का नाम आगे चल रहा है। हालांकि अब तक औपचारिक ऐलान या औपचारिक बयान किसी भी कांग्रेस नेता या आपसे थोड़ी देर पहले बात हो रही थी प्रभारी पीएल पुनिया से, उनका कहना है कि कल 12 बजे की बैठक के बाद औपचारिक ऐलान किया जाएगा। आज ही पीएल पुनिया ने कहा था कि आज 5 बजे ये ऐलान किया जाएगा कि छत्तीसगढ़ का अगला सीएम कौन होगा, लेकिन बात बनी नहीं। चारों दावेदारों के साथ राहुल गांधी ने दोबारा बैठक की और इस बैठक में कुछ तो तय हुआ है कि किसका नाम आगे चल रहा है, लेकिन कल 12 बजे की बैठक के बाद ये तय होगा कि छत्तीसगढ़ का अगला सीएम कौन होगा।
चलिए, तो छत्तीसगढ़ की जनता को, छत्तीसगढ़ को कल 12 बजे तक का और इंतजार करना पड़ेगा कि आखिर कौन होने वाला है उनका मुखिया। ये राहुल गांधी ने जो तस्वीर ट्वीट की थी और जो कि हमने इससे पहले भी दो राज्यों में और देखा था, मध्य प्रदेश में भी और राजस्थान में भी, कि किस तरह से बैठक के बाद पूरा तमाम चीजें सॉर्ट आउट करने के बाद वो एक तस्वीर पेश करते हैं। सोशल मीडिया का इस्तेमाल बड़े ही सधे हुए अंदाज में ये दिखाने की कोशिश कि पार्टी के भीतर किसी तरह की कोई मतभेद नहीं है, एकजुटता है।